हात्रस जिले की सिकंदरा मौव विधानसभा श्यत्रुखी सियासत भी अजीब है विधानसभा बनने के बाद दो बार इस विधानसभा पर कॉंगर सत्ता में आई लेकिन उसके बाद यहां की सियासत ने ऐसी करवट ली कि मानुश स्यत्र से सरकार ने अपना मुहों मोड लिय हो 1957 चुनाव के बाद यहां कोई ऐसी पार्टी का विधायक नहीं बचा नहीं बना जिसकी यूपी की सप्ता में सरकार हो 2017 चुनाव में यहां से कौन विधायक चुना जाएगा यह तो आने वाले वक्त में ही पता चलेगा लेकिन उससे पहले सिकंद्रा राओ की 2012 विधान सब चुनाव में क्या थी? इस्तिती देखे इस रिपोर्ट के जरीए है समाजवादी पार्टी के यश्पाल सिंग चौहान को पराजित किया था हलंकि इस बार समाजवादी पार्टी के लिए लड़ाई और भी मुश्किल है क्यूंकि पार्टी के भीतर चल रही लड़ाई का असर इस चुनाव में देखा जा सकता है यू तो 2012 विधानसवा चुनाव काफी दिल्चस्प रहा था और कांटे के मुकाबले में बीएसपी के प्रत्याशी को सिर्फ 1063 वोट से जीत मिली थी बात अगर 2012 चुनाव की हो रही है तो आईए सबसे पहले सिकंद्रा राव विधानसवा के उन आकडों पर नज़र डालते हैं जिनके कंधों पर क्षेत्र के लिए विधायक चुनने के जिम्मेदारी होती है साल 2012 के आकडों के मताबिक इस विधानसवा सीट पर कुल मतदाताओं की संख्या 3,18,000 सरसथ है जिसमें पुरुष मतदाताओं की संख्या 1,77,353 है जबकि महिला मतदाताओं की संख्या 1,4,712 है जबकि अन्य मतदाताओं की संख्या 2 है वहीं अगर सोल्वी विधान सबा चुनाव नतीजे की बात करे तो यहां बियस्पी के रामवी रुपाध्याई पर यहां की जनता महरबान रही 2012 चुनाव में रामवी रुपाध्याई ने सपा के एशपाल सिंग चोहान को पराजित किया था सोलवे विदानसपा चुनाव दोहजार बारा के नतीजे बीएसपी के रामवीर उपाध्याय जीते उन्हें 94,471 वोट मिले उनका वोट परसेंट 45.81 रहा सपा के अशपाल सिंग चोहान दूसरे नंबर पर रहे उन्हें 93,408 वोट मिले उनका वोट परसेंट 45.30 रहा आरलडी के ओम प्रकाश तीसरे नंबर पर रहे उन्हें 6,113 वोट मिले उनका वोट परसेंट 2.9 जेー रहा बीजेपी के नरेंदु सिंग 4.052 वोट मिले उनका वोट परसेंट 1.9 जेरा सिकंदरा राव विधानसबा सीट पहले दो चुनाव 1952 और 1957 के बाद से अलग-अलग परिणाम देती रही है आजादी के बाद यहां दो चुनाव में लगातार कॉंग्रेस की जीत हुई जबकि तीसरे चुनाव में यहां से निर्दलिय प्रत्याशी ने चुनाव जीता इसके बाद इस सीट पर जो परिणाम आए है वो मिश्रित रहे इस विधानसावा की खास बात यह है कि एकसर प्रदेश में काबिस सरकार से अलग पार्टी के प्रत्याशी बाजी मारते रहे है सिकंद्रा राओ विधानसावा श्षेतर जहां की जुनता के सामने समस्याओं कामबार है लेकिन आज तक ऐसा विधायक नहीं मिला जिसने इमानदारी से जुनता की सेवा की हो ठाकुर और दलित मद्दाताओं के सहरे विधायक जीत तो जाते हैं लेकिन चुनाब जीतने के बाद वही जातियां उपेक्षित हो जाती है 2017 चुनाब के लिए एक बार फिर सिकंद्रा राओ विधानसभा तयार है और एक बार फिर पार्टियां जातिये गुना गणित बिठाने की जुगत में लग गई है आखिर क्या है इस विधानसभा का जातिय समिकरन देखे रिपोर्ट लोकसभा क्षेत्र हात्रस वर्टमान विधायक रामवीर उबाध्या हात्र सिले की सिकंद्रा राओ विधानसभा सामान्य सीठ है लेकिन विधानसभा की खास बात यहां का जातीय समिकरन है 1952 से लेकर अब तक के चुनावों में कही न कहीं समीकरण का प्रभाव रहा है और शायद यही वज़ा है कि सूबे में किसी की भी सरकार क्यों न हो लेकिन यहां का चुनावी परिणाम हमेशा उलट होता है जातीय समीकरण जानने से पहले इस विधानसभाक शेत्र में धार्मिक प्रभाव क्या है आईए समझने की करते हैं कोशिश धर्म के अधार पर सिकंदरा राओ विधानसभा कुल मतदाता 3,18,000 सरसत हिंदू मतदाता 2,55,000 सरसत मुसलिम मतदाता 31,000 हिंदू बहुत शेत्र होने के साथ यहां ठाकूर जाती के मतदाताओं की संख्या सबसे अधिक है जबकि मुसलिम और तलित वोटर्स की संख्या को भी नकारा नहीं जा सकता आकिर इस विधानसभा पर अलग अलग जातियां किस तरह से चुनाप को प्रभावित कर सकती है उस आकड़े पर भी डालते हैं एक नजर जातिकत आकड़े सिकंदरा राओ विधानसभा ठाकूर 28,70 फीज़दी यादव 12,89 फीज़दी भ्रामबर 6,92 फीज़दी मुसलिम 9,75 फीज़दी वैशिप 3,80 फीज़दी दलित 23,20 फीज़दी अनुसूचित जाती 13,86 फीज़दी अन्य 10,06 फीज़दी कुल 3,18,000 सरसट जातिके अधार पर देखा जाये तो यहाँ ठाकूर के बाद दलित और अनुसूचित जाती के मतदाताओं की संख्या सबसे जादा है दलित और अनुसूचित जाती के मतदाता अकसर इस विधानसबा चुनाव पर अपना जातिये प्रभाव छोड़ने में काम्यापी रहे हैं लेकिन ठाकूर के साथ साथ दूसरी जाती के प्रभावों को भी यहाँ से नकारा नहीं जा सकता ग्यारा फरवरी को हुने वाले चुनाव से पहले सभी राजनीतिक पार्टियां जाती है समीकरन बैठाने में जुटी है अखना होगा कि किस पार्टि को किस जाती के लोगों का वोट मिलता है और कौन सी जाती किस पार्टि के समीकरन को बिगाड़ती है ब्यूर्ड पोर्ट समाचार प्लस नसलक नबस्टैन सिकंदरा राउ विधान सभा की जुनता परिशानियों से तरस्त है जबकि विधायक जीतने के बाद शेत्र का रास्ता भूल जाते हैं विधायकों को न जनता की सुद रही है और ना ही उन्हें वने वाले परिशानियों का इल्म आईए देखते हैं आखिर सिकंदरा राउ विधान सभा की जुनता क्यों है परिशान सिकंदरा राउ की जनता विधायक जिसे है परेशान जिसकी बनती है सरकार उस पार्टी से नहीं चुन जाते हैं विधायक कानून व्यवस्था का पुरा हाल जनता परेशान बेरोजगारी सड़क प्रष्टाचार बड़ी समस्या कानून व्यवस्था की दर्जियां उड़ी हैं पुलिस प्रष्टाचार फैला हुआ है और सिक्षा की दिसा में भी सिकंदरा पिछड़ा हुआ है हाँ बीजेपी अगर किसी छेतरी ब्रेक्टी को अगर टिकेट देती है सिकंदरा में अगर वह चुनाप रड़ता है तो निश्चित बिज़े होगी उसकी और वह चुनाप जीतेगा विरोजगारी की समस्या दूर होगी सिकंदरा हुआ हुए सड़कों की खस्ता हालत सुदरेगी रष्टाचार पर लगाम लगेगी और महला सुरक्षा की तरब भी काम किया जाएगा सिकंदरा राव विधान सभा में समस्याओं का अमबार बस स्टेंड और कन्या पाट शाला नहीं होने से लोगों और अभिवावों को को होती है परेशानी जनता से जुड़े विधायक जी की तलाश जरजर सडकों से यादायास में होती है परेशानी सबसे बड़ी सबस्टेंड करीब पचाथ साल से याद कोई पसिस्टेंड की ब्योस्था नहीं है कि बिजिली और अच्छे अस्पताल की नहीं है ब्योस्था कि सिकंदरा राव की जनता के लिए विधायक जी के पास नहीं होता है समय करें सिकंदरा राव विधानसभा की बेबसी ही कहें आज तक विधानसभा को वैसा विधायक नहीं मिला जिसकी सत्ता में हुकूमत रही हो और एक वजह ये भी है कि यहां के विकास के लिए किसी भी विधायक ने सत्ता के हुक्मरानों से इस विधानसभा के लिए वाजी भग की मांग नहीं की 2017 चुनाव में क्या होगा ये तो भवशी ही बताएगा लेकिन इंतजार उस घड़ी का है जब इन्हें जनता से जुड़े विधायक का साथ मिले और इनकी तकलीफों से निजाद दिलाए गुलाब और उसकेत्र के लिए अपनी खास पहचान बनाने वाला इस सिकंद्रा राओ अब इसी पहचान से महरूम होता हुआ दिख रही है ये विधानसभा कारण है सरकार की बेरुखी आके सिकंद्राबाद के किसानों की क्या है परिशानी आईए आपको दिखाते हैं कंद्रा राओ विधानसभा में मत्ताताओं की संख्या करीब 3,61,000 है कंद्रा राओ विधानसभा के कस्पा सिकंद्रा राओ से जीटी रोड गुजरता है लेकिन कस्पे के अंदर तथा पहरी छेत्रों से गंदगी गंदे पानी के भराव तूटी सड के कस्पे की सूरत को छेत्र में जहां तक जीटी रोड का सवाल है इसमें कस्पे के अंदर का रास्ता अकसर खराब रहता है और इस पर लगने वाला जाम भी लोगों को अकसर परिशान करता है विधान सवा छेत्र में बिजली की कम उफलब्तिता लोगों की सबसे बड़ी समस्या बन जाती है परती भूमी के कारण ये छेत्र धान उत्पादन का बढ़ा छेत्र है लेकिन यहां बिजली कम आती है इसलिए किसानों को सिचाई के लिए अन्य खर्चिले साधरों का उप पाई की दरकार है सिकंडरा राव विधान सभा में आने वाला हसायन शेत्र गुलाब की खेती और इत्र उत्पादन में अपनी अलगी पहचान रखता है लेकिन विडबना है कि छेत्र के गुलाब उत्पादक किसानों को अब केवल काटे ही हाथ लगते हैं रही बात मुना कुलाब उत्पादन में जो शॉलियतें करनाोज को मिल रही है वैसी ही सहूलियत गुलाब उत्पारक किसान और इत्र उत्पादक चाहते हैं लेकिन किसी भी सरकार और जन प्रतिनीदी के समय में उन्हें कुछ हासिल नहीं हुआ है अब उमीद 2017 चुनाव से हैं देखना है कि गुलाब और मोती के लिए अपनी अलग पहचान बनाने वाले सिकंद्रा राव विधान सभाव की चंता की परिशानियों से उबारने वाला कोई विधाक मिलता है या नहीं है बेरे रुपोर्ट समाचार दस ये बल्देव विधान सभाव सीट मत्रा में ही आती है मत्रा से सटा होनी की वज़े से सीट का भी अपना एक एतिहासिक महत्व है लेकिन सियासत की लिहाज से भी इस सीट की बड़ी भूमिका है इस बार हर पार्टी यहां से जीतने के लिए पूरी जोर आजमाईश करती हुई दिख रही है बलदेव नाम श्री कृष्ण के बड़े भाई बलराम के नाम पपड़ा है यहां एक बलब्रद कुंड भी है कहा जाता है इसी तलाब से बलराम और उनकी पत्नी की प्रतिमा निकली थी यह इलाका मत्रा से करीब 20 किलोमेटर की दूरी पर स्थित है यह तो हो गया बलदेव का एतिहासिक महत अब एक नजर बलदेव विदानसवा सीट पर भी 403 सीटों वाली विदानसवा में बलदेव का नंबर है 85 2008 में अस्तित्र में आई थी बलदेव विदानसवा सीट अब तक एक ही बार हुआ है विदानसवा चनाओ पल्देव विदानसवा की साक्षर्टा दर है करीब 60 फीजदी इस विदानसवा सीट के लिए विकास है बड़ा मुद्दा पिछले चुनाओ में पल्देव विदानसवा सीट पर R&D का कबज़ा था लेकिन इस बार पाजी कौन मारेगा ये कहा नहीं जा सकता एक नजर पिछले विदानसवा चिनाओ के आकड़ों पर R&D के पूलन प्रकाश ने यहां जीत हासल की थी उन्हें 79,364 वोट मिले और उनका वोट प्रतीशत रहा था 41,5 ती वहीं BSP के चंदरभान सिंग दूसरे स्थान पर रहे उन्हें 47,270 वोट मिले और उनका वोट प्रतीशत रहा 24 दशमलब साथ चान तो वहीं अजय कुमार पांडिया BJP से तीसतरे स्थान पर रहे उन्हें 45,372 वोट मिले और उनका वोटिंग प्रतीशत रहा 23 दशमलब साथ चान समाजबादी पार्टी के अर्मिल कुमार चौथे स्थान पर रहे और उन्हें 10,194 वोट मिले और उनका वोटिंग प्रतीशत रहा 5 दशमलब 3 पिछने चनाव में इस सीट पर समाजबादी पार्टी चौथे स्थान पर थी तो कॉंगर्स को टॉप 5 में भी जगह नहीं मिल लोग समाजबादी चनाव में मतरा सिर्जीत का स्वाज चखने वाली बीजेपी दूसे नंबर पर नहीं थी ऐसे में सपा, बीजेपी और बस्पा के बीच इस सीट को अपने नाम करने की घोल लगी हुई है तो आरलडी भी अपने गड़ में पाफसी करने को बेकरार होगी लेकिन ये किसके कबजे में आगी ये जन्ता के मूद पर निर्वर करेगा वियोन रिपोर्ट समचापलाद मल्देव विधानसबाद सीट जात ब्राह्मन और जात बाहूले इलाका है पिछले विधानसबाद चुनावों के मताबिक ये आरलडी का गड़ माना गया है लेकिन इस बार सभी पार्टियों ने इस सीट को जीतने के लिए पूरी ताकर जोगती है ये सीट जीतने के लिए जाती समीकरण का भी बेहत एहम रोल है बलडेब बिधानसबाद सीट मतरा में आती है यहां जाटो की आबादी ज्यादा है इस सीट पर भी परिसीमन का बड़ा असर पड़ा है नए परिसीमन के बाद बलडेब बिधानसबाद सीट को समानि से आरक्षित कर दिया गया था साथ ही इसका नाम भी गोकुल बिदान सभा से बदल कर पल्देब कर दिया गया इस सीट के करीब तेन दर्जन गाओं को मांट बिदान सभा में शामिल कर दिया गया वहीं मांट बिदान सभा के भी तेन दर्जन गाओं को इस सीट में शामिल किया गया अब एक नजर पिष्टे चुनावों के आकड़ों पर कुल मद्दा था 3,17,156 जिसमें पुरुष मद्दाताओं की संक्या 1,67,695 महिना मद्दा था 1,44,426 और अन्न पांच मुझूदा आकड़ों पर नजर डाले तो कुल मद्दाता 3,45,428 जिसमें पुरुष मद्दाताओं की संक्या 1,87,389 महिना मद्दाताओं की संक्या 1,58,20 वैं अन्न उन्निस पिछले आकड़ों के मताबिक इस बार मद्दाताओं की तादार करीब 28,000 ज्यादा है जिसमें सैकड़ों यूबा मद्दाता है जो पहली बार वोट करेंगे लेहाजा इनकी भूमिका इस बार के चुनावों में बेहत एहम होगी अविक नजर बल्देव विधानसबा स्रीट के जाती गत आकड़ों पर जाट तीस दशमलव तो पाच पीजदी जाटव बाइस दशमलव पाच पीजदी ब्राम्मर अठाड़ दशमलव साथ पीजदी ठाकोट पंद्रा पीजदी बल्देव विधानसबा स्रीट पर सैकड़ों की तादाद में यूबा वोटर है लेहाजा उनके लिए सिक्षा और विकास का मुद्दा एहम होगा ऐसे में यहाँ वोटर्स को बरगलाना इतना आसान नहीं होगा लेहाजा जीत के दाउ के दर्शन उसी को होंगे जो जाती समीकरण के साथ मुद्दों पर भी फोकस करेगा बीरो रिपोर्ट समचा प्लस